हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि biomedical waste disposal कैसे करते हैं। ओके, तो आज ये सारे प्रोसेस के बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। पहले तो जानते हैं कि biomedical waste disposal होता क्या है। ये एक प्रोसीजर है जो कि डब्ल्यू एच ओ वाले रिलीज करे थे कि जो भी हमारा वेस्ट निकलता है हमारे हॉस्पिटल से, हमारे नर्सिंग होम से, हमारे लैब से, वो सारा का सारा जो भी वेस्ट रहता है वो एक इन्फेक्टेड वेस्ट रहता है, तो उससे हमारे पास बीमारियां फैलने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो डब्ल्यू एच ओ वाले एक रूल निकाले, that is biomedical waste disposal. Okay, उसमें एक अलग-अलग तरह के बीन्स, डस्टबिन्स यूज़ होते हैं, अलग-अलग कलर के अलग-अलग बीन्स यूज़ होते हैं, उसमें अलग-अलग टाइप के वेस्ट को डालना पड़ता है। Let get start the video. Okay, first is B M W. B M W, B M W यहाँ पर कोई कार का नाम नहीं है। बी एम डब्ल्यू का मतलब होता है biomedical waste. Biomedical waste को हम शॉर्ट में बी एम डब्ल्यू कहते हैं। बी एम डब्ल्यू यहाँ पर कोई कार नहीं, biomedical waste को हम शॉर्ट में बी एम डब्ल्यू कह रहे हैं। बी एम डब्ल्यू और hospital waste is a kind of waste containing infectious material. समझ में आया आपको? इसका मतलब बी एम डब्ल्यू जो कि biomedical waste या फिर कुछ भी हॉस्पिटल से जो भी कचरा निकलता है, वेस्ट निकलता है, वो is a kind of waste, वो एक किस्म का कचरा है जिसमें इन्फेक्टियस मटेरियल होता है, मतलब इन्फेक्शन का सामान होता है वो। ओके, जो कि प्रोड्यूस होता है, प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग डायग्नोसिस, ट्रीटमेंट और immunisation of human and animal research. इसका मतलब ये जो B M W, biomedical waste जो भी निकलता है वो का, कब प्रोड्यूस होता है? जब हम लाइक, लाइक, लैब्स में हो प्रोड्यूस होता है, हॉस्पिटल्स में प्रोड्यूस होता है, नर्सिंग होम्स में प्रोड्यूस होता है, रिसर्च लेबोरेटरीज में प्रोड्यूस होता है, एनिमल रिसर्च में प्रोड्यूस होता है, वेटरनरीज में प्रोड्यूस होता है, तो ये सारे के सारे जो होते हैं उसे हम बी एम डब्ल्यू कहते हैं, that is biomedical waste और एल्स हॉस्पिटल वेस्ट भी कहते हैं। अब देखिए, biomedical waste disposal में हमारे पास चार तरह के बीन्स होंगे। चार नहीं, और भी ग्रीन और वाइट कलर का भी होता है, लेकिन उस, उस पर ज़्यादा फोकस नहीं, इस पर ज़्यादा फोकस करना पड़ता है अपने, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं। ओके, पहला बीन होता है yellow bin and second bin होता है रेड बीन एंड थर्ड होता है ब्लू बीन एंड फोर्थ होता है ब्लैक बीन। हम उसे बीन भी कह सकते हैं या फिर बैग भी बोल सकते हैं। ओके, बीन का मतलब होता है कि डस्टबिन टाइप में आता है। ओके, लाइक uh, इसके बीन्स भी आते हैं और बैग्स भी आते हैं। जैसे कि हमारे पास पॉलीथीन्स एंड ऑल रहते हैं ना बड़े बड़े कचरा डालने के लिए तो वैसे बड़े कलर के बड़े जो पॉलीथीन्स रहते हैं वो कलर कलर में होते हैं। वो येलो तो भी रह सकते हैं रेड भी रह सकते हैं ब्लू भी रह सकते हैं एंड ब्लैक भी रहते हैं। तो हम यहाँ पर बीन्स के बारे में बता रहे हैं। ओके तो पहले जानते हैं हम कि येलो बीन के अंदर हम किस तरह के वेस्ट डालते हैं। क्योंकि देखिए अलग अलग बीन्स यूज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि अब देखिए, मान लीजिए, अब जैसा कि थोड़े टाइम पहले ही गवर्नमेंट वाले दो बीन्स निकाले थे, okay, red and green colour के, जो कि म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की साइड से हम सबको मिल रहा था। क्यों? क्योंकि उसमें सूखा कचरा अलग डालने के लिए कह रहे थे और कच्चा कचरा मतलब जो वेट गार्बेज रहता है उसे अलग डालने के लिए बताया जा रहा था। क्यों? क्योंकि इसमें जो डीप ब्यूरल्स करते हैं, इंसिनरेशंस करते हैं, सिक्योर लैंड फिलिंग करते हैं, तो उसमें प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो इसलिए अलग अलग बीन्स यूज़ कर, करने के लिए गवर्नमेंट ने हमें बताया था। तो उसी तरह यहाँ पर भी biomedical waste disposal में भी हमें अलग अलग बीन्स यूज़ करना है अलग अलग सामान के लिए, क्योंकि अगर सब सामान हम एक ही में डाल देंगे तो मतलब इन्फेक्शन ज़्यादा होने के चांसेस होते हैं और ज़्यादा हार्मफुल हो जाता। लाइक मतलब जो भी एम्प्लॉयज़ रहते हैं कचरा लेकर जाने के लिए, उनके लिए भी दिक्कत हो सकती है, हाथों को चुभ जाता हो या कुछ भी हो जा सकता है। तो इसीलिए हम अलग अलग बीन्स यूज़ करते हैं। तो आप जानते हैं कि हम येलो बीन या फिर येलो बैग में हम किस तरह का वेस्ट डाल सकते हैं। येलो बैग में हम डाल सकते हैं ह्यूमन एनाटॉमी वेस्ट, मतलब इंसान की जो भी एनाटॉमी, मतलब जो भी बॉडी का वेस्ट होता है, लाइक एनाटॉमिकल वेस्ट, ओके, याद रखिए यहाँ पर बात चल रही है एनाटॉमिकल वेस्ट, जैसा कि ब्लड, खून हो या फिर बॉडी फ्लूइड। बॉडी फ्लूइड कौन से कौन से होते हैं बोलिए? C S F body fluid में आता है C S F, blood, peri visceral fluid, perivisceral fluid, okay. तो ये जो है हमारे बॉडी फ्लूइड्स होते हैं, ओके। एंड प्लेसेंटा, जब न्यू बॉर्न बेबी इस दुनिया में जन्म लेता है तो हमारे पास जो लेबर वार्ड्स वे रहता है उसमें प्लेसेंटास वे नज़र आते हैं ना, तो वो प्लेसेंटा, प्लेसेंटास वे भी हम येलो बीन में हमें डालना पड़ेगा, ओके। एंड टिश्यूज़, जो भी हम कल्चर करते हैं, जो टिश्यूज़ लेते हैं, बोन टिश्यू रहो, लीवर रहो या लंग्स रहो, कौन सा भी टिश्यू रहो, वो हमें येलो बीन में डालना होगा, ओके। उसके बाद हम आते हैं बैंडेजेस, ओके। अब जैसा कि हम बैंडेजेस, उंगली कट गई तो एंड ऑल जैसा बैंडेजेस यूज़ करते हैं, तो ये सब चीज़ें जो है ये ज़्यादा इन्फेक्शन फैला सकते हैं, इसीलिए हम इन्हें अलग बीन में यूज़ करते हैं, मतलब अलग बीन इसके लिए इस्तेमाल होती है क्योंकि इससे ज़्यादा इन्फेक्शन होने का ख़तरा होता है, इसीलिए हम इसको अलग बीन इस्तेमाल करते हैं, ओके। अब इसे हम कैसा करेंगे, डी ब्यूरल करना पड़ेगा, ओके। अब इसे मतलब इसे यहाँ से आएगा हॉस्पिटल को एक लॉरी आएगी आकर, मतलब छोटा सा ट्रक या लॉरी कुछ भी आती है डिस्पोजल, मतलब डब्ल्यू एच ओ वालों की साइड से biomedical waste disposal बोलकर उस पर नाम लिखा हुआ रहता है कि वो आएंगे अलग अलग पॉलीथीन्स, मतलब जो येलो बीन है, रेड बीन है, ब्लू बीन है, ब्लैक बीन है, वो बीन्स उठा लेकर लेकर जाएंगे, या फिर पॉलीथीन्स जो भी रहेंगे आपके पास बैग्स वो लेकर जाएंगे, जाके उसका अलग अलग प्रोसीजर करेंगे। मतलब।
किसको कौन सा कचरे को क्या करना है, किसको जलाना है, किसको दफनाना है, किसको ज़मीन के अंदर गाड़ना है, किसको ऑटोक्लेव्स में रख के स्टरलाइज करना है, ये सब चीज़ें का काम करने का काम उन लोगों का होता है। ओके, तो इसे हम क्या करेंगे, डिब्यूरल कर देंगे। अब बारी आती है रेड बीन की या फिर रेड बैग की। अब जानते हैं हम कि रेड बैग में और रेड बीन में कौन सा किस्म का कचरा डाल सकते हैं। उसमें हम डाल सकते हैं प्लास्टिक वेस्ट, जैसा कि such as catheters, injections, IV tube, syringes, bottles etcetera. Okay, तो ये हो गया हमारे प्लास्टिक वेस्ट। और उसमें हम डाल सकते हैं कल्चर प्लेट्स भी डाल सकते हैं, ग्लव्स भी डाल सकते हैं, यूरिन बैग्स भी डाल सकते हैं, इन्फेक्टेड ड्रेसिंग भी मतलब ड्रेसेस जो भी रहते हैं ना, इन्फेक्टेड जो मतलब लेबर, जब लेबर रूम में जाते हैं हम तो ड्रेसिंग वही करके जाते हैं, डॉक्टर्स, नर्सेस, दाया हुए जो भी रहते हैं, तो वो लोग जो ड्रेसेस करते हैं तो मतलब वो ख़राब हो जाने के बाद तो उन्हें भी फेंकना पड़ता है, सिर्फ ऐसे ही नहीं फेंक सकते हम। अगर हम ऐसे ही फेंकेंगे तो इन्फेक्शन फैलने के चांसेस बहुत ज़्यादा होंगे। तो इसीलिए हमें क्या करना पड़ता है कि रेड बीन का इस्तेमाल करना पड़ता है। और जो सक्शंस रहते हैं, सक्शंस भी हम रेड बीन में ही डालेंगे। उसके बाद ये जो इन्फेक्शन है, इससे भी इन्फेक्शन फैलने के ज़्यादा चांसेस होते हैं, लेकिन as compare to yellow bin से रेड बीन वालों का थोड़ा कम होता है, इसीलिए अलग अलग, जिससे ज़्यादा चांसेस इन्फेक्शन के होते हैं उन्हें अलग बीन यूज़ किया जाता है, जिससे थोड़ा कम होते हैं उन्हें अलग, जिससे और थोड़ा कम होते हैं उन्हें अलग, जिससे और ज़्यादा कम होते हैं उन्हें अलग अलग बीन, अलग अलग बीन्स इस्तेमाल करेंगे। ओके, अब यहाँ सक्शन की बारी आई एंड then उसके बाद हम इसे इसे क्या करेंगे, जब वो डब्ल्यू एच ओ की साइड से जो जो भी ट्रैवल आएगा या कुछ भी आएगा, आकर जब कचरा हॉस्पिटल से या नर्सिंग होम से हमारे लेकर जाएगा या फिर हमारे लैबों से लेकर जाएगा, तो इस चीज़ को भी कैसा करेंगे उन्हें, ये लेकर जाके सीधा ऐसे डस्टबिन में नहीं फेंकेंगे। जैसा नॉर्मली कचरा हम लेके जाके हम म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के बीन में डाल देते हैं ना, जो रोडों पे, रोड साइड्स पे रहते हैं, वैसा नहीं रहेगा। इसका प्रोसीजर थोड़ा अलग रहेगा। इन लोगों को क्या करते हैं, डी ब्यूरल करते हैं, ये डायरेक्ट आके डायरेक्ट डी ब्यूरल करने के लिए लेकर चल जाते हैं। ओके, अब बारी आती है हमारे ब्लू बीन की। ब्लू बीन या फिर ब्लू बैग भी बोल सकते हैं। अब ब्लू बैग या ब्लू बीन में हम क्या डालेंगे, देखिए उसमें डालेंगे glasses, bottles, broken glass, medicines, vials, outdated medicines, sharp needles. Sharp needles को हम व्हाइट बीन में भी डाल सकते हैं। मैंने अभी कहा था ना कि व्हाइट बीन भी रहेंगी, ग्रीन बीन भी रहेंगी, ग्रीन में वेजिटेबल्स एंड और भी डाल सकते हैं। व्हाइट बीन में हम शार्प नीडल्स को भी डाल सकते हैं, लेकिन इट्स ओके अगर आपके पास व्हाइट बीन नहीं है आपके लैब में या आपके हॉस्पिटल में, तो आप ये शार्प नीडल्स को आप ब्लू बीन में या ब्लू पॉलीथीन में या फिर ब्लू बैग में आप डाल सकते हैं। ओके, और सॉलिड वेस्टेज जो भी रहेगा आप इसमें डाल सकते हैं। अब इसे हम क्या करेंगे, इंसिनरेशन करेंगे। ओके, इंसिनरेशन मतलब एक बॉक्स टाइप आएगा, उसमें लाइक पूरे ये जो भी सामान रहेंगे इसे जला देते हैं उन लोग। ओके, जैसा कि वहाँ पे डीब्यूरियल कर रहे थे, यहाँ पर जला देंगे और थोड़ों को मतलब ज़मीन के अंदर गाड़ दिया जाता है, किसी को ज़मीन के अंदर गड्ढे करके मतलब बड़े बड़े खुदाई करके उसके अंदर ये सारे इन्फेक्टेड वेस्ट जो भी रहेगा उसे डाल के जला देते हैं, मतलब जंगलों में लेकर जाके जलाते हैं। क्यों? क्योंकि ह्यूमनिज्म को, हमारे जो ह्यूमन बींग्स हैं उनको इन्फेक्शन ना हो, कुछ भी प्रॉब्लम्स ना हो, इसलिए हम गवर्नमेंट हमारी।
हिफाजत का ख्याल रखती है। ओके, अब बारी आती है ब्लैक बीन की। ब्लैक बीन या ब्लैक बैग बोल सकते हैं आप, उसमें हम किस किस्म का कचरा डालेंगे, लाइक इस तरह से लेफ्ट, मतलब जो कुछ भी फ्रूट्स रहेगा या वेजिटेबल्स रहेगा, जो भी बचा कुचा खाना रहेगा, मतलब जो निकलता है ना हमारे हॉस्पिटल से, हमारे लैबों से और हमारे नर्सिंग होम से, वो इसमें डालेंगे। उसमें वेस्ट पेपर्स डालेंगे या टिश्यू पेपर्स डालेंगे, पॉलीथीन डाल सकते हैं, कुछ भी packing material like polythene and all, empty boxes, खाली जो मेडिसिन के बॉक्सेस हुए बच जाते हैं या फिर कुछ भी वो डालेंगे, बैग्स डालेंगे, एक्सपायर मेडिसिन डालेंगे, cytotoxins, drugs and chemical waste भी इसमें डालेंगे एंड ब्लेड्स हुए जो भी रहेगा वो भी इसी में डालेंगे। अब इसे जब डब्ल्यू एच ओ की साइड से गाड़ी आएगी, आके ये कचरा लेकर जाएंगी, तो ये ब्लैक पॉलीथीन या ब्लैक बीन वाला कचरे को उन लोग क्या करेंगे, सिक्योर लैंड फिल्लिंग करेंगे, मतलब ज़मीन में एक बड़ा सा गड्ढा करके लाइक जला तो भी देंगे वो, या तो फिर उसके अंदर दफन तो भी कर देंगे। बहुत जंगलों में, बीच घने जंगलों में लेकर जाके बहुत अंदर अंदर तक फीट बहुत बड़े गड्ढे करके उसमें कचरा डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, ये हो गई हमारी आज की टॉपिक biomedical waste disposal. उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। जितना हो सका उतना शेयर करें। अगर आपको और भी ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक्स सीखना चाहते हैं आप तो मुझे कमेंट करके बताएं, या फिर आपको कुछ भी प्रॉब्लम है या कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। Okay, thank you so much for watching my video.